Hello everyone, welcome you all. जैसे कि हमें पता है, इस महामारी के समय में, कोरोना के टाइम पे हमें online classes लेनी पड़ती है सभी टीचर्स को। हम नोट्स वगैरह, वीडियोस सब कुछ उनको प्रोवाइड कर सकते हैं, बट ये सब चीज़ें तब तक वेस्ट हैं जब तक हम उनका टेस्ट नहीं लेंगे, क्योंकि एक टेस्ट एक ऐसी चीज़ है जिसे लेने के बाद हम स्टूडेंट्स को उनकी गलतियों के बारे में पता चलता है, वो देखते हैं कि उनकी जो तैयारी है वो कितने लेवल तक की है। तो एक टेस्ट जो है वो बहुत ही ज़रूरी टॉपिक है स्टूडेंट्स के लिए एटलीस्ट, सो that वो इवेल्युएट हों और आगे लर्न करें। तो आज online classes तो लेते हैं, अब आज हम सीखेंगे online test, क्विज़ टेस्ट कैसे ले सकते हैं बच्चों का, तो उसी के बारे में ये क्लास हमारी है। तो उसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, नॉर्मली जो हमारा ये टेस्ट होता है क्विज़ टेस्ट, ये हम एक survey वेबसाइट के थ्रू कर सकते हैं। survey वेबसाइट में क्या होता है कि वो survey करते हैं किसी भी चीज़ का। मान लीजिए फेसबुक पे हम कई बार देखते हैं survey होता है, कुछ क्वेश्चन पूछते हैं, हम आंसर देते हैं, उसके बाद वो मार्क्स दे देते हैं हमें। वैसे ही ये टेस्ट भी होगा। अब हमारे पास एक survey की ऐप है जिसे हम गूगल ने प्रोवाइड किया है हमें, जिसका नाम है फॉर्म, google form भी कहते हैं उसे। तो चलिए देखते हैं हमें क्या करना है, कैसे करना है। तो हमें सबसे पहले गूगल में जाके, यहाँ पर पहले ही बता दिया, Google Forms टाइप करना है और सर्च करना है। इसके बाद हमें google form की ऐप को स्टार्ट कर देना है। उसके बाद हमें गो टू google form में जाना है। जी हाँ, ये देखिए, ये एक फॉर्म है जिसमें हमें क्विज़ लेना है बच्चों का या survey करना है, तो इस फॉर्म के ज़रिए हम कर सकते हैं। अब इस फॉर्म को बनाना कैसे, ये बहुत ही ज़रूरी है, सो that बच्चे चीटिंग ना कर सकें या फिर बच्चों कोई इसमें क्रैक या कोई इसमें फॉल्ट ना ढूंढ सकें कि हमारा जो टेस्ट है वो फेल हो जाए। तो सबसे पहले कुछ बेसिक चीज़ें इनकी देखते हैं। तो सबसे बेसिक है इसको नेम देना है। यहाँ पर अनटाइटल्ड फॉर्म लिखा है, वहाँ पर हमें क्लिक करेंगे तो इसको रीनेम कर सकते हैं। जैसे कि मैं इसको रीनेम कर देता हूँ MCQ test. वैसे ही मैं नीचे भी अनटाइटल्ड फॉर्म लिखा है, यहाँ पर भी मैं इसको MCQ test ही नाम, जैसे कि डिफ़ॉल्ट से ही आ गया। अब मुझे इसमें कुछ सेटिंग्स इसकी सबसे पहले करनी है, तो हमारा राइट हैंड साइड अप पर एक थ्री डॉट्स हैं, उनको क्लिक कीजिए। वहाँ पर सेटिंग्स का ऑप्शन होगा, सेटिंग्स में जाइए। सेटिंग्स में जाने के बाद हमारे पास सबसे पहले जनरल सेटिंग्स है। जनरल में उन्होंने पूछा है कलेक्ट ईमेल एड्रेस। ये ऑप्शन इसलिए होता है जब हमारे स्टूडेंट सारा क्विज़ करके या फिर क्विज़ स्टार्ट करने से पहले उनको अपनी ईमेल आईडी प्रोवाइड करनी पड़ती है, सो that कि हमें पता चल सके कि ये किस बच्चे ने आंसर दिए हैं, तो हमें इसको टिक करना है। रिस्पॉन्स, क्या बच्चे जो उन्होंने चेक किया है या फिर जो उन्होंने क्विज़ दिया है उसका रिस्पॉन्स जो है उनको ईमेल बैक करना है या नहीं। अगर इसको क्लिक करेंगे तो वो उसको ईमेल बैक कर देगा। हमेशा करना है या फिर उनकी रिक्वेस्ट पे करना है, तो हम यहाँ पर हमेशा ही कर देंगे। रिक्वायर साइन इन, अब क्या होता है कि बच्चे बार बार साइन इन करके फिर से टेस्ट देख सकते हैं, तो हमने यहाँ क्या करना है कि लिमिट टू वन रिस्पॉन्स, एक ईमेल आईडी से एक बच्चा एक ही बार टेस्ट दे सकता है। उसके बाद हमारे पास है सेकंड ऑप्शन। सेकंड ऑप्शन है हमारी प्रेजेंटेशन। प्रेजेंटेशन पे चले जाइए। यहाँ पर अब एक और क्वेश्चन आता है, जब हमने एमसीक्यू या फिर टेस्ट लेना है तो क्वेश्चन का सीरीज़, अगर सेम सीरीज़ होगी तो कोई भी एक दूसरे से पूछ के चीटिंग या कैसे भी कर सकता है, तो हमें यहाँ पर शफल कर देना है। ये देखिए सेकंड ऑप्शन है शफल क्वेश्चन ऑर्डर, तो हमें शफल कर देने हैं हर क्वेश्चन सो that किसी को सेम क्वेश्चन ना आए और किसी को पता ना चले कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं। लास्ट में हमारा क्विज़, तो यहाँ पर हमें करना है ऑप्शन मेक द क्विज़, हमें इसको एज ए क्विज़ ट्रीट करना है। रिलीज मार्क्स, हाँ जैसे ही उन वो टेस्ट दें बच्चे तो उनके सामने उनका रिज़ल्ट उसी वक्त आ जाए, सो that उन्हें पता चल जाए उन्होंने क्या गलती की और क्या नहीं। दोस्तों ये सेटिंग करने के बाद हमें इसको सेव कर देना है, फिर हमें आगे बढ़ना है। आगे हमें जाकर क्या करना है, जैसे यहाँ पर अब हमें क्वेश्चन क्वेश्चन डालने स्टार्ट कर देने हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है अनटाइटल्ड क्वेश्चन, यहाँ पर हमें क्वेश्चन डालना है। जैसे कि मैं क्वेश्चन डाल रहा हूँ अपनी एक स्टडी से, what is the another name of waste water engineering. जैसे कि ये मैंने एक क्वेश्चन डाल दिया। अब मेरे पास साइड पे ऑप्शन आता है मल्टीपल चॉइस, या फिर इसको ब्रीफली भी हम उनसे मांग सकते हैं, मल्टीपल चॉइस भी कर सकते हैं, तो कैसे भी हम उनसे मांग सकते हैं। अब मुझे अगर मल्टीपल चॉइस करना है तो नीचे ऑप्शंस आते हैं। जैसे मान लीजिए ये मैंने ऑप्शन वन दे दिया उनको, एक आंसर है ऑप्शन आंसर है वन, दूसरे का आंसर लिख देते हैं टू, देन थर्ड ऑप्शन दे देते हैं इनको थ्री, एंड फोर्थ ऑप्शन मैंने दे दिया इनको फोर। एग्जाम्पल लेते हैं, ये आंसर नहीं है वैसे तो। नीचे अब मुझे यहाँ पर एक दिख रहा है आंसर की, यहाँ पर अगर मैं आंसर की पे क्लिक करूँगा तो मेरे पास एक विंडो पॉपअप होती है। यहाँ पर मुझे बताना है what is the another name of waste water engineering के पॉइंट्स कितने हैं, कितने मार्क्स का होगा। मैं इसको टू मार्क्स का दे रहा हूँ। जब मैंने इसको टू मार्क्स का दे दिया उसके बाद मुझे बताना है इनमें से सही आंसर कौन सा है, सो that ये बच्चों को नहीं पता चलेगा, उनका रिजल्ट इवेल्युएट करने के काम आएगा। तो मैंने मान के चल रहा हूँ कि सेकंड ऑप्शन मेरा आंसर है, तो मैंने इसको डन किया और ये आंसर मेरा सेव हो गया। अब ये जो ऑप्शन है, ये क्वेश्चन मेरा सेव हो गया। अब ये क्वेश्चन जब हम बच्चों को देंगे तो वो इनमें से कोई ऑप्शन सिलेक्ट करेगा। सपोज़ किसी ने थर्ड ऑप्शन सिलेक्ट कर दिया जो कि गलत है, तो वो बता देगा कि ये आपका आंसर गलत है। और ये टू मार्क्स का है हमने जो।
नेक्स्ट उसके बाद यहाँ पर नीचे बार देख सकते हैं आप, यहाँ पर प्लस का साइन दिख रहा है, तो प्लस के साइन को करेंगे तो एक अनदर क्वेश्चन का हमारे पास टैब सा खुल जाएगा, तो एक नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आ जाएगा। यहाँ पर हम जाएंगे, अगर यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन टू डालेंगे तो क्वेश्चन टू के बाद फिर हम इसको ऑप्शन देंगे वही फॉर्मेट में, फिर आंसर की और पॉइंट्स बताएंगे। ठीक है, तो ऐसे ही हम क्वेश्चन डालते जाएंगे और उनकी आंसर की देते जाएंगे, ऐसे एक पेपर हम बनाते जाएंगे। अब सबसे ज़रूरी क्या होता है कि हमने क्वेश्चन दे दिया, अब क्वेश्चन में आंसर का जो सीरियल होता है ऑप्शन वन टू थ्री वो सीरियल वाइज ना रहे, इसलिए हमें क्या करना है, यहाँ पर हमने आंसर की दी थी उसके राइट हैंड साइड चले जाइए तो एक रिक्वायर्ड लिखा हुआ है, रिक्वायर्ड के साथ थ्री डॉट्स हैं, उसको सिलेक्ट कीजिए। थ्री डॉट्स में आपको क्या करना है कि शफल ऑप्शन ऑर्डर, ऑप्शन के जो ऑर्डर हैं उन सबको शफल कर देना। हर एक बच्चे के लिए ऑप्शन का जो ऑर्डर होगा वो शफल हो जाएगा, क्वेश्चन भी शफल होंगे और ऑप्शन जो हैं उनके वो भी हर एक बच्चे के पास शफल होके जाएंगे, और इसलिए बच्चों के पास टाइम नहीं होगा इसको कुछ कर सकें, चीट कर सकें या कोई भी अनदर ऑप्शन हो। अब जैसे मैंने ये क्वेश्चन फॉर्मेट बना दिया तो सेकंड क्वेश्चंस के साथ ही एक अलग, साथ ही एक और ऑप्शन है वो है रिस्पॉन्सेज। रिस्पॉन्सेज में जाइए, जैसे ही बच्चे रिस्पॉन्स देंगे यहाँ पर आपके पास आई आता जाएगा कि कितने रिस्पॉन्स दिए है, किस बच्चे ने अपनी कौन सी ईमेल आईडी से रिस्पॉन्स दिया है। यहाँ पर देखेंगे गूगल शीट में भी इसका रिस्पॉन्स जो होते हैं उसका फॉर्मेट बन जाता है, हम डाउनलोड कर सकते हैं इवेलुएट करने के लिए, वहाँ पर उनकी नंबरिंग भी आ जाएगी, मतलब पूरा का पूरा इवेलुएट होके आपके सामने आ जाएगा। अब जैसे ही मुझे लग रहा है कि मैंने सपोज़ कर लो एक बजे स्टार्ट किया अपना एग्ज़ाम, कुछ अब मुझे वन थर्टी पर इसको बंद करना है, तो हम कम से कम टाइम रखना है सो that बच्चे चीट ना कर सके। अगर मेरे पास दस एम सी क्यू है तो मैं उनको ट्वेंटी मिनट्स दूंगा ज़्यादा से ज़्यादा, और जैसे ही मुझे लगेगा ट्वेंटी मिनट्स होंगे तो मुझे इस survey को या फिर इस क्विज़ को बंद करना है। तो यहाँ पर देखेंगे लिखा हुआ है एक्सेप्टिंग रिस्पॉन्सेज, इसको हमने उस वक्त बंद कर देना है ताकि जो बच्चे इसको क्विज़ को फिर से ना दे सकें और उसका टाइमर वहीं पर बंद हो जाएगा और उसके बाद कोई बच्चा आंसर नहीं दे सकेगा और जितने भी बच्चों ने आंसर दिया होगा उनका रिज़ल्ट इवेल्युएट हो जाएगा। अब ये तो हमने सीख लिया कि एक survey या फिर क्विज़ कैसे बनाना है। अब बनाने के बाद हमें इसको Google classroom में भी शेयर करना होता है। Google classroom में जाएंगे हम, जैसे ही, क्योंकि मैंने ये जो मेरा google form है ये मेरी गूगल ड्राइव में सेव हुआ है, तो गूगल ड्राइव जो होती है वो हमारे पास हर एक ईमेल आईडी की होती है। तो जिस ईमेल आईडी से आप Google classroom चला रहे हैं उसी से आपको ये भी करना होगा। अब उसमें क्या करेंगे हम, जैसे कि ये जैसे कि ये मैंने Google classroom निकाला है, यहाँ पर हम कोई मटेरियल या ऐड करने के लिए प्लस साइन को यूज़ करते हैं। यहाँ पर मैं असाइनमेंट का ऑप्शन यूज़ करूँगा। असाइनमेंट में जाने के बाद मुझे टाइटल देना है, टाइटल मैंने दे दिया टेस्ट, टाइटल दे दिया टेस्ट। डिस्क्रिप्शन मुझे दे देनी है कि कितने मिनट का, सपोज़ ये ट्वेंटी मिनट्स का टेस्ट है, उसमें सिर्फ टेन क्वेश्चन आएंगे, तो ट्वेंटी मिनट्स में टेन क्वेश्चन करने हैं, जो भी होगी फॉर्मेट, और इसकी इंस्ट्रक्शन कितने बजे स्टार्ट होगा ये हमें पहले ही बताना है। पॉइंट्स कितने होंगे इसको आप रख दीजिए जितने भी मार्क्स का, जैसे कि अगर टेन क्वेश्चन है तो टू मार्क्स पर क्वेश्चन होंगे, तो ये ट्वेंटी मार्क्स का मैंने इसको बना दिया, तो सेव कर देंगे। उसके बाद ड्यू डेट होगी, ड्यू डेट कितने बजे ये ड्यू होगा, वैसे इसको रखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम रिस्पॉन्ड जो है वो google form से ही बंद कर देंगे, तो उसके बाद बच्चे खोल ही नहीं पाएंगे इसको। उसके बाद टॉपिक अगर आपको देना है, टेस्ट लिख सकते हैं उस टॉपिक पे भी। जब हमने ये सब कर लिया, अब ऊपर देखिए सबसे राइट हैंड साइड कॉर्नर पे एक अटैचमेंट का बटन है, यहाँ पर अटैचमेंट में जाएंगे हम, यहाँ पर ड्राइव में जाना है हमें। जैसे मैं ड्राइव में गया तो दोस्तों जैसे मैंने इसमें टाइम दे दिया, बच्चों को बता दिया, सब कर दिया। अब मुझे राइट हैंड साइड ऊपर जाके ये जो अटैचमेंट है यहाँ पर जाना है। अटैचमेंट में ड्राइव में जाऊँगा, ड्राइव में जाकर मुझे क्या करना है, माई ड्राइव में जाना है। माई ड्राइव में जितना भी हमारे forms बनाते हैं या स्प्रेडशीट बनाते हैं वो सब माई ड्राइव में ही सेव हो जाती है। जैसे कि यहाँ पर अनटाइटल फॉर्म नाम से ही है, इसको मैं सिलेक्ट करूँगा। जैसे ही सिलेक्ट करूँगा ये यहाँ पर अपलोड Google classroom में अपलोड हो जाएगी। अब कोई भी बच्चा अगर जाना चाहता है, टेस्ट देना चाहता है, जैसे मैंने एक बजे स्टार्ट किया तो इस जो अनटाइटल फॉर्म में है या जिसको जो भी ना इसको नाम दोगे आप एमएसटी में, यहाँ पर जाएंगे, google form खुलेगा, वहाँ जाके इनको रिस्पॉन्ड देना है, यहाँ आंसर देंगे सभी, आंसर देने के बाद सबमिट हो जाएगा। अब इसका फ़ायदा क्या है कि नॉर्मली यही होता है कि चीटिंग ना करें, और इसमें चीटिंग के चांसेस होते नहीं। क्यों? क्योंकि पहले तो ये हम Google classroom में ही शेयर करेंगे और Google classroom ने सबने अपनी एक ही ईमेल आईडी से अपना एक आ, अपने आप को रजिस्टर किया है, तो इसमें भी एक ही ईमेल आईडी से बस रिस्पॉन्स कर सकते हैं और एक ही टाइम, क्योंकि हमने वहाँ सेटिंग्स में इसकी ये ऑप्शन रखा था। उसके बाद जो हमारे क्वेश्चन होते हैं वो शफल्ड होते हैं, क्वेश्चन के ऑप्शंस जो होते हैं वो भी शफल्ड होते हैं, तो ऐसा कोई चांस नहीं है कि सभी को एक क्वेश्चन एट द टाइम वही क्वेश्चन सभी के सामने हो और एक दूसरे से पूछ के या फिर किसी भी तरीके से कर लें। और सबसे बड़ी बात टाइम, अगर मैंने दस क्वेश्चन दिए तो बीस मिनट का टाइम दूंगा, तो बीस मिनट बहुत ही कम होते हैं दस मिनट का क्वेश्चन थोरोली करने के लिए। अगर चीटिंग ही करनी है तो उनसे ये क्वेश्चंस नहीं होंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, इसको सेंड कर देना। ऊपर देखेंगे सेंड का बटन है या फिर थ्री डॉट्स हैं, इसको मैं शेड्यूल में भी रख सकता हूँ। शेड्यूल में जाऊँगा तो यहाँ पर टाइम और डेट हो जाएगा, डेट और टाइम आ जाएगा। तो डेट मुझे बता देना किस दिन मुझे टेस्ट लेना और टाइम कितने बजे मुझे टेस्ट स्टार्ट करना है। जैसे ही वो टाइम आएगा तो ये अपने आप ही उसको इंस्ट्रक्शंस दे देगा सभी बच्चों को और बच्चों का टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। और जैसे ही एंड होता है, ये एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा, एंड हमें ही करना पड़ेगा एग्ज़ाम का। अगर ट्वेंटी मिनट्स का हमारा एग्ज़ाम है तो हमें फॉर्म में जाके वहाँ पर रिस्पॉन्ड नॉट रिस्पॉन्डिंग करना पड़ेगा कि इन्होंने हमारे survey ने जो रिस्पॉन्ड लेना बंद कर दिया, तभी आकर ये टेस्ट हमारा बंद होगा। Thank you. अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसको ज़रूर लाइक कीजिए। Stay home and stay safe.